बस्तर लोकसभा चुनाव क्षेत्र में प्रत्याशी कवासी लखमा के पक्ष में प्रचार करने पहुँचे chattisgarh प्रभारी व कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने कहा कि बस्तर में कांग्रेस हमेशा मजबूत रही है। भाजपा नेता इस बात पर चर्चा नहीं कर रहे हैं कि उन्होंने 10 वर्षों में क्या किया। उनका चुनाव अभियान जमीनी मुद्दों के बजाय ज्यादातर भावनात्मक मुद्दों, धर्म और मंदिर मस्जिद मुद्दों पर केंद्रित है। मौजूदा बीजेपी सरकार बनने के बाद पिछले चार महीनों में राज्य में अपराध बढ़े हैं। सचिन पायलट ने यह भी कहा कि chattisgarh की सभी 11 सीटों पर हम अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
फ़ेज़ के जो इलेक्शन हैं उसमें हमारे राज्य chattisgarh में एक ही सीट पर चुनाव है ना बस्तर में। और बस्तर लोकसभा क्षेत्र में हमेशा कांग्रेस पार्टी मजबूत रही है। इस बार हम लोगों ने कवासी लखमा जी को उम्मीदवार बनाया है और वो पुराने नेता हैं, आदिवासी समाज के मंत्री रहे हैं, <clears throat> कई बार विधायक रहे हैं, उनकी अलग पकड़ है। और जो भाजपा के उम्मीदवार हैं उनके बारे में सब जानते हैं, मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहता हूँ। लेकिन ये चुनाव जो शुरुआत हो रही है बस्तर से हो रही है, महत्वपूर्ण है। और मुझे लगता है कि कवासी लखमा जी, हमारी पार्टी मिलकर लोगों में एक पॉजिटिव और एक सकारात्मक संदेश देना चाहते हैं। भाजपा के नेताओं की भाषा में सुन रहा हूँ, मुख्यमंत्री चार पाँच बार यहाँ पर आ गए, बड़े बड़े नेता यहाँ पर आ रहे हैं, लेकिन कोई भी ये नहीं कह रहा कि दस साल से हम लोगों ने क्या किया है। वो सिर्फ आगे की बात कर रहे हैं। उनका जो इशू स्टेट के हैं, जो देश में नौजवानों का, किसानों का, महिलाओं का, आदिवासी पिछड़े वर्गों का जो हाल है, चर्चा नहीं करते हैं, बेरोजगारी पे आंकड़े दिखाने को मना करते हैं। और जो उनका चुनाव प्रचार भी है वो मुद्दों से हटकर इमोशनल इश्यूज को, जज्बाती मुद्दों पर, धर्म, मंदिर, मस्जिद, इस पर केंद्रित करते हैं। तो मुझे लगता है जनता भी समझ गई है कि दस साल का उनका परफॉर्मेंस देख चुके हैं और बदलाव की सुगबुगाहट पूरे प्रदेश में मुझे दिख रही है। चार महीने इस नई सरकार को बने हो गए हैं और न सिर्फ यहाँ पर हिंसा में वृद्धि हुई है, जो उन्होंने वादे किए थे उसको पूरा करने की कोशिश भी नहीं कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा एक अनइम्प्रेसिव और एक नॉन परफॉर्मिंग गवर्नमेंट अभी तक साबित हुई है। चार महीने का समय ज्यादा नहीं होता, लेकिन अभी से लोगों के अंदर एक ऐसा एहसास हो रहा है कि भाजपा को वोट देकर उन्होंने न्याय नहीं किया। और हमारी सरकार जो पहले थी, अच्छा काम किया, अच्छी पॉलिसीज थे, लेकिन हम सरकार नहीं बना पाए। वोट शेयर का गैप बहुत ज्यादा नहीं है बीजेपी कांग्रेस का विधानसभा चुनावों में, और इसलिए मुझे लगता है कि हम अच्छा परफॉर्म करेंगे सभी ग्यारह सीटों के ऊपर।
सर सीएम।